हे गाईज, ओर राइड, काफी दिनों के बाद मैं Facecam वीडियो बना रहा हूं, बहुत सारी प्रोबलम चल रही है लाइफ में, इस करण में मतलब इतना टाइम नहीं मिल पा रहा था कि हम Facecam वीडियो सुट करें, क्योंकि इसमें कैमरा को सब कुछ सेट करने पड़ते हैं, ला इस टाइब की कैसे स्कीन को स्मूध कर सकते हो एंड ओयल प्रेंट वाला एडिटिंग कर सकते हो एंगिज आपसे रिक्वेस्ट यह है कि हमने अपना हाल ही में एक मोटर व्लोगिंग चैनल स्टार्ट किया है उस पे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूरत है तो description में हमने link दे दिया है आप ऊस चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को जरूर सपोर्ट करो क्योंकि पोट्रेट के यूज करके ही हम फेस को स्मूध करेंगे इस वीडियो में ठीक है तो सबसे पहले हम ट्यून इमेज के अंदर जाएंगे ठीक है यहां पर थोरा सा उपड़ आपको करना है यहां पर से यहां से डन करना है ठीक है यहां से डन करने के बाद आपको यहां से अंडो वाले बटन पर क्लिक करना है यहां पर क्लिक करने के बाद आपको यहां से इनवर्ट कर देने के बाद अपनी फोटो को आपको जूम करना है और कुछ इस तरीके से आपको एरेस कर लेना है ठीक है यहां पर हम इसको zero कर देंगे जीरो करके आपको पूरे बॉड़ी पार्ट पर इस तरीके से चला देना है ठीक है मतलब यह जो हमने effect दिया है वो सिर्फ हमारे background पर होना चाहिए ना कि हमारे cloths पर एंड हमारे skin पर ठीक है तो हमें कुछ इस तरीके से erase कर लेना है तो हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी से कर लेते हैं ताकि ज्यादा आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और आप अच्छे से सीख भी पाएं ठीक है तो हम कर लेते हैं थोड़ा जल्दी-जल्दी कि अभी आप लोग देख पार हो कि यह इफेक्ट जो है हमने अपने स्किन से एंड हमें अपनी क्लोथ से एरेस कर दिया हैं ठीक है मतलब अपने पूरे बॉड़ी पार्ट से इसको एरेस कर दिया है अभी है आप देख पहरो कि यह वाला इफेक्ट George देख़ाओगे यह देख़ाओगे आपर थोड़ा इंक्रीज कर देंगे यहां पे हाइलेट्स को थोड़ा सा कम कर देंगे ठीक है और यहां सेथोड़ा बैग जाएंगे अब यहां से थोड़ा बैक जाएंगे अभी आप देखवाओगे फोटो बिफोर एंड आफ्टर कुछ इस तरीके के दिख रही है तो अब आपको गईज क्या करना है इस पेंसिल वाले आईकोन पे क्लिक करना है देन यहां से जाना है स्लेक्टिव टूल के अंदर एंड यहां फे ऐसे इस सेलेक्षन बना लेना है यहां पर आपको ब्राइटनेस को थोरा सा इंक्रीज कर देना है तो अभी आप देख वाओगे फोटो बिफोर एंड आफ्टर में कुछ इस ट्राइप के दिख रही है तो अब आपको क्या करना है थोरा सा आपको उपर जाना है यहां आपको एक हीलिंग का उप्षिन मिलेगा पॉट्रेट का उप्षिन मिलेगा पॉट्रेट पर क्लिक करना है देन यहां से आपको स्ट्रक्चर को कम कर लेना है यहां पर से इतना हो जाने के बाद अभी आपको स्ट्रक्चर करने के बाद इसकी अमाउंट आपको 10 कर लेना है पर कुछ इस तरीके से इसको चला देना है इससे क्या होगा कि आपका ले लिप जो है थोरा रेड दिखेगा मतलब फोटो में बहुत ही फीका फीका लग रहा था तो अभी आप देखवारों के लिपस बहुत ही अच्छा लग रहा है ठीक है तो इसको हम इतना रहने देंग इप के और हम इस फोटो के अंदर और की हम एफ यहां पर यहां पर यहां पर आपको आपको सबसे लास्ट में जाना है यहां पर आपको एक इन्हेंस का उप्शन मिलेगा इन्हेंस पर क्लिक करना है यहां पर आपको एक सार्पें का उप्शन मिलेगा सार्पें पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहां से जैनरल को सेलेक्ट कर लेना है ठीक है जैनरल सेलेक्ट करके यहां से बापको डैन क्लिक करेंगे यहां से बापको क्लीन कर देने के बाद अप्लाई सेलेक्ट हो जगा और अप्लाई कर देना ठीक है तो याद रहेगा कि जो भी हमने यहां पर दे रहे हैं मतलब चला रहे हैं ब्रस को यह सिर्फ आप आपको अपने पर इली रखना है तो अभी आप देख वडाल पर जैसे अमने यह चला दिया आप देख वरो केतना अच्छा यहां पर लगने लग गया ठीक है तो अभी आप देखवारों कि overall हमारी फोटो में oil print वाला effect जो है डल चुका है अभी आप देखवारों कि फोटो बहुत ही खुब सूरत दिख रही है ठीक है अब इस फोटो को सेब कर लेंगे यहां से वाले आइकॉन पर क्लिक करने आपको यहां से जेपीज रहेगा यहां फ काफी सिंपल था और गईस बैक्राउंड को ब्लर करना कैसे किया जाता है इसको पर मैंने अल्रडी एक वीडियो बना दिया तो वीडियो देख के आप एजली सिख सकते हो कि बैक्राउंड बलर कैसे करते हैं और मोटर व्लोगिंग वाले चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन मे हैं आप सब्सक्राइब करके अपने भाई को सपोर्ट कर सकते हो आई विल स्विन दे नेक्स वीडियो गाइज लव यू ओल टेक केर बाबाए